तो कैसे हो आप सभी लोग, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने Smm panel पर कस्टमर कैसे ला सकते हो, मतलब अपना अच्छा खासा प्रमोशन कैसे कर सकते हो। तो इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो करके रख लेना, क्योंकि इसमें मैं आपको वो ट्रिक नहीं बताने वाला हूँ कि आप telegram पे शेयर करो, ग्रुप्स में शेयर करो, वो चीज़ नहीं बताने वाला हूँ। प्रोफेशनल आपको बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से प्रमोशन करना सिखाऊंगा, जिसमें आपको स्टेबल कस्टमर मिलेंगे और आप अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो। तो वीडियो छोटी सी वीडियो होने वाली, इसको आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अपने पैनल के प्रमोशन से पहले ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखना कि आपका पैनल स्टेबल होना चाहिए, मतलब दो दिन बाद वो बंद नहीं होना चाहिए, चलते फिरते बंद हो जाए। और दूसरी चीज़ आती है पेशेंस। देखो पेशेंस बहुत ज़रूरी होता है। पहली बात आपका पैनल स्टेबल हो और मतलब वो बग फ्री स्क्रिप्ट यूज़ कीजिए आप। और तीसरी जो चीज़ आती है इसके बाद में वो होती है इन्वेस्टमेंट, मतलब थोड़ा इन्वेस्टमेंट आपका लगता है प्रमोशन में। फ्री इन्वेस्टमेंट के भी बहुत से तरीके हैं, वो भी अगर आप कहोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन अभी हम थोड़ा इन्वेस्टमेंट लेके अपना पैनल का प्रमोशन कैसे कर सकते हैं उसके ऊपर बात करने वाले हैं। यूट्यूब यहाँ पे सबसे अच्छा ऑप्शन निकल के आता है अपने पैनल का प्रमोशन करने के लिए। इसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, अपने पैनल की एक वीडियो बनानी है, उसमें हाउ टू ऐड फंड मतलब ऑर्डर लगा के सब कुछ दिखलाना है उस पैनल में और उसको यूट्यूब पर अपलोड करना है, ठीक है। और अभी या तो आप ये कोई वीडियो खुद से बना सकते हो या किसी यूट्यूबर से बनवा सकते हो। पाँच सौ से दो हज़ार जिनके व्यूज़ आते हैं वो यूट्यूबर हज़ार से पाँच हज़ार तक आपको चार्ज कर लेते हैं पैनल वीडियो बनाने में, जिसमें डेढ़ सौ से दो सौ तक यूज़र्स मिल सकते हैं आपको, वो भी प्रॉपर चांस नहीं होते। लेकिन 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 हाँ, यहाँ पर दिक्कत ये आती है जिससे आपने प्रमोशन करवाया अगर उसके व्यूज़ फर्जी हुए तो बोट व्यूज़ से प्रमोशन कराने का आपका कोई फ़ायदा निकल के आता नहीं है यहाँ पे, क्योंकि लगभग सभी Smm इंडस्ट्री के यूट्यूबर्स फेक सब्सक्राइबर रखते हैं। तो ऐसे में क्या करना, तो ऐसे में सबसे अच्छा ऑप्शन होता है कि आप अपना वीडियो खुद बनाएं और यूट्यूब पर डालें। और वीडियो किस टाइप में बनाना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, और कैसे आप उसे सर्च लिस्ट में लाओगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो डिपेंड करता है कि आप अपनी वीडियो किस कैटेगरी में बना रहे हो, ठीक है। तो जैसे कि अभी मैं जिस पे बना रहा हूँ कि how to increase Instagram followers, तो इस टाइप के अगर आप टाइटल डालते हो तो इस टाइप की सर्चिंग में आपका जल्दी से आपका पैनल ग्रो होने के चांस रहते हैं। जैसे how to increase followers YouTube, तो यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो किसी ने गूगल एड्स लगा रखा है, ठीक है। दो मिनट में अपने Smm panel के लिए प्रमोशन के लिए गूगल एड्स लगा रखा है। तो कुछ इसी टाइप में आपको भी अपने पैनल की वीडियो बनवानी है। यहाँ पे देख सकते हो बहुत से यूट्यूबर हैं, इनके लाखों में लाइक है, नौ पॉइंट तीन लाख की समथिंग व्यूज़ है। और ये Smm panel के बारे में नहीं बताते, ये नॉर्मल इंस्टाग्राम पे फॉलोअर्स इंक्रीज कैसे करते हैं उसके बारे में बताते हैं। तो इसी टाइप में आपको अपना खुद का पैनल का वीडियो बनाना है और उसमें टाइटल्स वगैरह जो डालने हैं वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, जो आपको डिस्क्रिप्शन डालना है उसमें, ठीक है, जिससे आपका मतलब सर्च में ऊपर आ सके। और इस टाइप का वीडियो बना के आपको यूट्यूब पर डालना है कि अपने पैनल से कैसे फॉलोअर्स बढ़ा सकते हैं। और उसके बाद आपको भी, जैसे कि आपने पहले की वीडियो में देखा था गूगल एड्स के थ्रू उसने अपनी वीडियो को टॉप पर रख रखा था, उसी टाइप में आपको अपना खुद का पैनल का वीडियो भी टॉप में रखना है। अगर आपको गूगल एड्स का से प्रमोशन करना नहीं आता है तो कमेंट में कर देना। पाँच से दस कमेंट अगर उससे रिलेटेड आते हैं तो मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूँगा कि गूगल एड्स से अपने पैनल को कैसे प्रमोट करते हैं या फिर यूट्यूब पे ऑलरेडी इसके बारे में बहुत सी वीडियो मिल जाएगी। तो जो भी यहाँ पे आपका खर्चा होने वाला है, अगर आप खुद से वीडियो बना के डालते हो तो नॉर्मली जो खर्चा होने वाला है वो आपका गूगल एड्स का होने वाला है, जहाँ पर आपको ईजीली हज़ार दो हज़ार मतलब आप हज़ार रुपये भी स्पेंड करते हो तो उसमें आपके अच्छे खासे यूजर्स आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यही था आज की वीडियो में, मैं आपको क्लियरली यह बताना चाहता था कि आपको अपने खुद के पैनल की वीडियो बनानी है और अलग कैटेगरी, इस कैटेगरी में बनानी है कि how to increase Instagram followers, YouTube subscribers, ना कि इस कैटेगरी में best S M M panel वगैरह इस कैटेगरी में नहीं। आपको उन ऑडियंस को टारगेट करना है जो कि Smm panel के बारे में पहले से नहीं जानते, उनको बताना है अपने पैनल के बारे में, क्योंकि ऑलरेडी जो जानते हैं वो अलग अलग पैनल पर शिफ्ट होते रहते हैं।